बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel. आज की जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज हम आपको बहुत ही खूबसूरत और स्टाइलिश Crochet Mini Purse बनाना बताएंगे। थ्री प्लाई हमारी वूल है, टू पॉइंट फाइव एम एम का हमारा Crochet हुक है। सबसे पहले हमने देखिए मैजिक रिंग बनानी है। मैजिक रिंग बनाने के बाद हमें एक चेन लगानी है, वन चेन लेंगे। अब हमें Crochet को बिना बल के इसी मैजिक सर्कल में डालना है। और देखिए अब हमारे पास Crochet में दो लूप हैं, दोनों को एक साथ हम ओवर करके सिंगल Crochet बना लेंगे। अगेन हमें सेम सर्कल में एक और सिंगल Crochet बनाना है। तो कंटिन्यू आपने आ, सिंगल Crochet के जो लूप हैं वो बनाते हुए एट सिंगल Crochet कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है। फर्स्ट रो में इसी मैजिक रिंग में आपने आठ सिंगल Crochet काउंट करके कंप्लीट करनी है। फिर इसके बाद आगे किस तरीके से बनेगा ये हम आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो याद से आपने इसको लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे भी फर्स्ट टाइम अगर आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो देखिए हमारी एट सिंगल Crochet कंप्लीट हो चुके हैं। हमने एक्स्ट्रा थ्रेड को अच्छे से मैजिक रिंग के थ्रेड को अच्छे से खींच के क्लोज़ कर लेना है और फर्स्ट वाले स्टिच में हम Crochet डाल के स्लिप स्टिच से फर्स्ट रो को लॉक कर देंगे इस तरीके से। स्लिप स्टिच को आपने अच्छे से खींच के बंद करना है ताकि आपके आठ ही स्टिचेस फर्स्ट रो में रहें। हो सकता है अगर आप स्लिप स्टिच को अच्छे से ना खींचें तो ये भी आपको सेकंड रो में स्टिच दिखे तो आप गलती से इसमें बना सकते हो, तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। आठ स्टिचेस आपके पास होने चाहिए। अब एक चेन लगा के हम फर्स्ट वाले स्टिच में एक सिंगल Crochet बनाएंगे। सेम इसी स्टिच में यानी फर्स्ट वाले स्टिच में हम वापस Crochet को डालेंगे और एक और सिंगल Crochet का जो लूप है वो बना लेंगे। अब नेक्स्ट स्टिच में डालेंगे, वन सिंगल Crochet करेंगे और वापस हमें सेकंड वाले स्टिच में डालना है Crochet को, एक और सिंगल Crochet जो है वो हम बनाएंगे। तो यहाँ पे हमारा लूप्स जो है सिंगल Crochet का बढ़ जाएगा। तो हर स्टिच में आपको दो दो सिंगल Crochet करते हुए सेकंड रो को कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट रो में हमारे पास आठ सिंगल Crochet थे और सेकंड रो में हमारे पास सोलह सिंगल Crochet हो जाएंगे। हर स्टिच में जब हम दो दो सिंगल Crochet बनाएंगे तो डबल हो जाएंगे। तो हमारी सेकंड रो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब फर्स्ट वाले स्टिच में डाल के स्लिप स्टिच से हमने इसको सेकंड रो को लॉक करना है इस तरीके से। अच्छे से खींच लेना है अपने स्लिप स्टिच को। अब एक्स्ट्रा थ्रेड को आपने यहाँ पे कट कर देना, थोड़ा सा थ्रेड छोड़ के कट करना है। और देखिए ये हमारा राउंड शेप का एक छोटा सा सर्कल बन चुका है। अब हमें क्या करना है, फर्स्ट वाले स्टिच में Crochet को डालना है और येलो कलर के थ्रेड को हम स्लिप नॉट लगा के इसमें इस तरीके से डालेंगे तो हमारा कलर ज्वाइन हो जाएगा। अब इसके बाद हमें थ्री चेन लगानी है। थ्री चेन ऐसा हमारा फर्स्ट डबल Crochet काउंट होगा। तो फर्स्ट वाले स्टिच में हमने कलर चेंज करते हुए थ्री चेन बना के सेम इसी स्टिच में, यानी फर्स्ट वाले स्टिच में हम डालेंगे डबल क्रोशा बनाएंगे, एक और डबल क्रोशा बनाएंगे। तो एक ही स्टिच में आपको तीन डबल क्रोशा कंप्लीट करनी है। देखिए यहाँ पे हमारे तीन डबल क्रोशा कंप्लीट हो चुके हैं। अब बीच में हमें टू चेन्स लेनी है, टू चेन्स का हम गैप लेंगे और नेक्स्ट स्टिच में, ठीक है, फर्स्ट वाले स्टिच में हमने तीन डबल क्रोशा करके दो चेन लगा के नेक्स्ट वाले स्टिच में डालेंगे पास वाले स्टिच में, और यहाँ भी अगेन हमें थ्री डबल क्रोशा के जो लूप हैं वो कंप्लीट करने हैं। तीन डबल क्रोशा हम बनाएंगे सेकंड वाले स्टिच में। ओके, हमारा फर्स्ट डिज़ाइन यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, क्रोशा के ऊपर बल लगाना है और दो स्टिचेस, ठीक है, दो स्टिचेस आपने स्किप करने हैं, वन टू, और जो थर्ड वाला स्टिच है इसमें हम क्रोशा डालेंगे, ठीक है, दो स्टिचेस आपको छोड़ने हैं और जो तीसरा स्टिच है इसमें हम डाल के यहाँ भी हमें जो है तीन डबल क्रोशा के लूप बनानी है। थ्री डबल क्रोशा कंप्लीट करने के बाद हमें बीच में दो चेन का गैप लेना है, ठीक है, टू चेन्स लेके हमें सेकंड वाले स्टिच में, देखिए फर्स्ट वाले स्टिच को आपने तीन डबल क्रोशा बना के छोड़ देना है, फिर दो चेन लेके सेकंड वाले स्टिच में आपको डाल के नेक्स्ट जो स्टिच है इसमें डाल के सेम हमें यहाँ भी थ्री डबल क्रोशा के जो लूप हैं वो कंप्लीट करने हैं। ओके, दो डिज़ाइन हमने यहाँ पे बना लिए हैं, तो दो डिज़ाइन हमें और कर लेने हैं। स्क्वायर शेप का ये पैटर्न है, तो चार कॉर्नर हमें बनाने हैं। दो कॉर्नर हमने बना लिए हैं, दो कॉर्नर हमें और बना लेनी है सेम तरीके से। दो दो स्टिच बीच में स्किप करनी है और फिर दो जो स्टिचेस है उसमें तीन तीन डबल क्रोशिया करके बीच में दो चैन लगानी है। तो यहाँ पे हमारे फोर कॉर्नर कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें दो स्टिचेस नीचे वाली जो रोके हैं छोड़ के जो स्टार्टिंग वाला हमारा थ्री चेन का डबल क्रोशिया इसकी थर्ड वाली चेन में हम स्लिप स्टिच से अपनी रो को लॉक कर देंगे। अब इसके बाद one two three, three chain का हम फर्स्ट डबल क्रोशिया बना के क्रोशिया के ऊपर बल लगाएंगे और देखिए ये आपको ये छोटा सा गैप दिख रहा है, इसमें हम डाल के दो डबल क्रोशिया और कर लेंगे। तो टोटल, टोटल तीन डबल क्रोशिया हो जाएंगे। तीन डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब हमें वन चैन का गैप लेना है, एक चैन आपने बनानी है बीच में और नेक्स्ट ये आपको फर्स्ट वाला कॉर्नर दिख रहा है तो इसको आपने पहले तीन डबल क्रोशिया करनी है और फिर इसके बाद जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया है ना सेम वैसे ही बनेगा, कॉर्नर में कोई चेंज नहीं है। देखिए तीन डबल क्रोशिया करने के बाद वन टू दो चेन का गैप लेना है और सेम इसी गैप में ही हमें तीन डबल क्रोशिया और कर लेनी है, तो हमारा फर्स्ट कॉर्नर बन जाएगा। फिर इसके बाद हमें एक चेन का गैप लेना है बीच में, बहुत सादा सा ये पैटर्न है। देखिए हमारा कॉर्नर बन चुका है। अब वन चेन लेंगे और नेक्स्ट ये आपको छोटा सा गैप दिख रहा है, तीन डबल क्रोशा स्किप करके नेक्स्ट जो गैप है छोटा सा, इसमें हम तीन डबल क्रोशा और बना लेंगे। अब एक चेन लेके हम इसका सेकंड कॉर्नर जो है वो बनाएंगे। तो सेम तरीके से कॉर्नर बनेगा, यानी तीन डबल क्रोशिया और बीच में दो चैन, अगेन सेम गैप में तीन डबल क्रोशिया और कर लेंगे। तो टोटल छः डबल क्रोशिया और बीच में दो चैन का हम गैप बना लेंगे, तो हमारा सेकंड कॉर्नर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो कंटिन्यू आपने सेम तरीके से इस रो को पूरा कंप्लीट करना है। ये हमारी फोर्थ रो है, तो फोर्थ रो को कंटिन्यू आपने सेम तरीके से कंप्लीट करना है। फिर हम इसकी फिफ्थ रो भी आपको बना के बना करके दिखाएंगे, ठीक है। तो देखिए दो कॉर्नर जैसे हमने बनाई है सेम वैसे ही इसको बना के हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब इसको लॉक करना है, तो लॉक आपने फर्स्ट वाले स्टिच में स्लिप स्टिच से लॉक करना है इसको, और थोड़ा सा थ्रेड लॉक करके अच्छे से थ्रेड को खींचना है और खींचने के बाद थोड़ा सा थ्रेड आपने छोड़ के कट करना है, ठीक है। यहाँ पे थ्रेड हमने कट कर दिया है और जो एक्स्ट्रा थ्रेड है वो आपने क्रोशिया की मदद से बैक लूप में डालते हुए एडजस्ट कर लेना है। बीच में अंदर की साइड सिक्योर कर लीजिए, इससे आपके वर्क में फिनिशिंग भी आती है और थ्रेड कहीं से दिखता भी नहीं, ठीक है। यहाँ पे हम सिक्योर कर लिया है, देखिए कहीं से भी आपको थ्रेड दिखेगा भी नहीं और ज्वाइन किया हुआ हिस्सा भी अंदर की साइड जो है वो अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। अब इसके बाद हमने पर्पल कलर के थ्रेड को स्लिप नोट लगा के कॉर्नर पे ज्वाइन करना है। सिंगल क्रोशिया से हमने ज्वाइन कर लिया। अब इसके ऊपर हमने दो चेन लगानी है, तो ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया काउंट होगा। अब इसी गैप में जो है दो डबल क्रोशिया और कर लेंगे। तो कॉर्नर तो जैसे हमने आपको गाइड किया है सेम तरीके से ही बनेगा, छः डबल क्रोशिया और बीच में दो चेन लगा के कॉर्नर कंप्लीट करना है, ठीक है। फिर इसके बाद हम आगे भी आपको बना करके दिखाएंगे, तो अच्छे से आपको आ, समझ में आ जाएगा। तो देखिए जो क्रोशिया वर्क करती हैं उनके लिए तो बिल्कुल भी ये मुश्किल नहीं है, आप देखते ही इसको बना लेंगे। जो beginners होती हैं उनके लिए थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए हम थोड़ा डिटेल के साथ उनको बना करके दिखाते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके और आप बिना दिक्कत के इसको पूरा कंप्लीट कर लें अपने प्रोजेक्ट को। यहाँ पे हमारे तीन डबल क्रोशिया कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें वन चेन लगा के नेक्स्ट जो हमारा वन चेन का गैप है इसमें भी हमें अगेन थ्री डबल क्रोशिया कंप्लीट करनी है।
अब फिर से हमें एक चेन लगानी है और ये हमारा कॉर्नर है, तो कॉर्नर पे पहले आपको तीन डबल क्रोशा करनी है, फिर इसके बाद हम दो चेन लगा के सेम गैप में तीन डबल क्रोशा और कर लेंगे तो हमारा कॉर्नर कंप्लीट हो जाएगा। कंटिन्यू हमने फिफ्थ रो को पूरा कंप्लीट कर लिए है। अब फिफ्थ रो को हम ज्वाइन करेंगे स्लिप स्टिच से। फर्स्ट वाले स्टिच में डाल के हमने इस तरीके से इसको लॉक कर लेना है। आगे भी आपके पास दो स्टिचेस हैं तो आप स्लिप स्टिच करते हुए कॉर्नर के सेंटर में आना है, ठीक है। तो दो स्टिचेस में हम स्लिप स्टिच करते हुए बीच वाला जो हमारा सेंटर वाला दो चैन का गैप है, हम अपने वर्क को यहाँ तक लेके आएंगे। कॉर्नर के सेंटर में भी आपको स्लिप स्टिच करके एक चेन लगा के थ्रेड को छोड़ देना है। यहाँ पे हम जो लास्ट का ये वाला स्क्वायर शेप का पीस बनाएंगे ना, तो इसमें हमने थ्रेड को कट नहीं करना, क्योंकि इसी थ्रेड से हम अपने जो पीसेस हैं वो ज्वाइन करेंगे। तो टोटल हमने पांच पीसेस बनाने हैं स्क्वायर शेप के, ठीक है। पांच पीसेस का ये खूबसूरत सा हमारा क्यूट सा मिनी पर्स बनेगा। तो पांच आपने पीसेस कंप्लीट करके फिर आप इसको लास्ट में हम ज्वाइन करने का तरीका भी आपको दिखाते हैं। सिंपल सा तरीका है। आपने देखिए एक पीस लेना है, एक पीस आपका क्रोशा में है तो एक पीस हम और लेंगे और दोनों के सेंटर में एक बराबर आपने क्रोशा को डालना है, ठीक है। दोनों कॉर्नर पे आपको सेम तरीके से दोनों कॉर्नर के बीच वाले जो गैप है इसमें क्रोशा डाल के सिंगल क्रोशा से ज्वाइन करना है। अब नेक्स्ट स्टिच में डालेंगे। पहले देखिए फर्स्ट वाले हमने आ, पीस में डाला था, अब सेकंड पीस में भी सेम एक ही स्टिच में जैसे बराबर के स्टिचेस हैं तो दोनों में इस तरीके से आपने क्रोशा डाल के सिंगल क्रोशा करना है। अब नेक्स्ट स्टिच में भी सेम तरीके से हमने दोनों स्टिचेस में एक बराबर क्रोशा डाल के सिंगल क्रोशा करना है। यहाँ पे डालेंगे क्रोशा, पहले फर्स्ट साइड वाले स्टिच में डालना है, फिर इसके बाद सेकंड साइड वाले स्टिच में एक बराबर दोनों स्टिच होने चाहिए आपके, डाल के हम सिंगल क्रोशा से ज्वाइन करेंगे। अब देखें इसके बाद ये आपको वन चैन का जो गैप दिख रहा है, दोनों गैप में एक साथ ही आपको क्रोशा डालना है, ठीक है। तो कंटिन्यू आपने ये सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करते हुए अपने वर्क को ऊपर की साइड तक लेके आना है ज्वाइन करते हुए। फिर हम आपको आगे बना करके दिखाएंगे कि आगे किस तरीके से इसको जो है वो ज्वाइन करना है। ओके, अब देखिए कॉर्नर के बीच में भी हमें एक सिंगल क्रोशा करना है। अब वर्क को हम थोड़ा सा निकाल के आपको गाइड कर देते हैं। देखिए दो पीसेस हमने एक साइड से ज्वाइन कर लिए हैं। आप थर्ड वाला पीस लेंगे और थर्ड वाले पीस को आप इस तरीके से भी रख के ज्वाइन कर सकते हो और चाहें तो इस साइड से भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जैसे भी आपको इजी लगे आप अपने हिसाब से इसको ज्वाइन कर लीजिए। तो कंटिन्यू सेम तरीके से ही आपको ज्वाइन करना है। अगर आपको Crochet से ज्वाइन करना थोड़ा सा दिक्कत लगे आपको बनाने में तो आप नीडल के साथ भी इसको जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। तो ठीक है, हम इस साइड से कंटिन्यू सेम तरीके से ही ज्वाइन करते हुए कॉर्नर तक अपने वर्क को लेके आएंगे, यानी ऊपर की साइड तक अपने वर्क को बना करके फिर हमें एक चैन लेके थ्रेड को कट कर देना है और एक्स्ट्रा जो हमारा थ्रेड है वो हम अंदर की साइड सिक्योर कर लेंगे नीडल की मदद से यहाँ पे। तो तीन पीसेस हमने जैसे ज्वाइन किए हैं, आप इस साइड से ज्वाइन कीजिएगा और इस तरीके से हर पीस को सेट करते हुए आपने चारों ओर इसको स्टिच कर लेना है। एक हमारा जो पीस है वो सेंटर में रहेगा और चार पीसेस हमने चारों साइड से इसको जो है स्टिच करके पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब हमें एक से दो रो जो है वो सिंगल Crochet की कंप्लीट करनी है। तो वापस हमने Crochet को थ्रेड में डाल के देखिए दोनों कॉर्नर तो हमने ज्वाइन कर लिए हैं। अब नेक्स्ट स्टिच में डालेंगे, सिंगल Crochet करेंगे हम। तीन सिंगल Crochet करने के बाद देखिए ये आपको वन चैन का जो गैप दिख रहा है इसे आपने स्किप करके नेक्स्ट जो आपको तीन डबल Crochet वाले स्टिचेस दिख रहे हैं आपने तीन सिंगल Crochet कर लेनी है। फिर इसके बाद आपके पास वन चैन का गैप आएगा तो इसे आपने अगेन स्किप करके नेक्स्ट वाले स्टिचेस में डाल के सिंगल Crochet करना है। तो जहाँ जहाँ आपका वन चैन का गैप आएगा इसे आपने स्किप करके अपना जो वर्क है नेक्स्ट स्टिच में सिंगल Crochet कंप्लीट करना है। इससे क्या होगा, आपका जो मिनी बैग है, पर्स है, ऊपर की साइड थोड़ा सा क्लोज हो जाएगा तो अच्छा सा एक शेप आएगा इसमें, ठीक है। तो कॉर्नर पे तो आपने वन वन सिंगल Crochet ही करना है दोनों कॉर्नर पे, ठीक है। इसमें आपको स्किप नहीं करना, कॉर्नर पे वन वन सिंगल Crochet करेंगे बट बीच वाली जो वन वन चेन की गैप है इसे आपने स्किप करना है, ठीक है। तो हमने पूरा अपनी रो को सिंगल Crochet की कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद हमारा जो स्टार्टिंग वाला स्टिच है इसमें डाल के हम लॉक करेंगे अपनी रो को और अगेन हमें एक और रो सिंगल Crochet की करनी है। वो आपकी चॉइस है, आप एक रो भी कर सकते हो सिंगल Crochet की। अगर आपका थ्रेड थोड़ा सा मोटा है तो एक ही रो काफ़ी है आपके लिए, बट थोड़ा सा हमारा थ्रेड पतला है तो हम इसकी सिंगल Crochet की दो रो करें। सेकेंड रो बहुत सिंपल है, आपने बस हर स्टिच में वन वन सिंगल Crochet करते हुए सेकेंड रो को पूरा कंप्लीट कर लेना है। अब हम बैग की स्टेप आपको बनाना बताएंगे। थर्टी वन चेन लेंगे, फर्स्ट वाली चेन को आपने स्किप करके सेकंड वाली चेन में सिंगल Crochet करना है और थर्ड वाली चेन में भी सेम सिंगल Crochet हम बनाएंगे। तो कंटिन्यू आपने वन वन सिंगल Crochet करते हुए इसको पूरा यहाँ तक कंप्लीट कर लेना है।
ओके, तो दोनों स्टेप हमने बना के स्टिच कर ली हैं। स्टिच करने का सिंपल सा तरीका है, आपने दोनों सरे लेके नीडल की मदद से स्टिच कर लेना है, ठीक है। तो अब लास्ट में हम फिटिंग की डोरी डालेंगे। तो डोरी डालने का तरीका भी हम आपको दिखा देते हैं। देखिए हमने 50 चैन की डोरी बनाई है। 50 चैन आपने सिंपली ले लेनी है। अब इसको हम Crochet की मदद से सेंटर वाले स्टिच में डालेंगे। अब आपने फ्रंट साइड पे भी इसको निकाल लेना है दोनों साइड से। डोरी को हम खींचते हुए एक बराबर कर लेंगे और डोरी के लास्ट में आप चाहें तो मोती भी ऐड कर सकते हो डेकोरेशन के लिए और ख़ूबसूरत हो जाएगा। तो बेबी ड्रेस की मैचिंग का आप बना सकते हैं। आपके फैमिली फ्रेंड्स में किसी बेबी की बर्थडे है तो आप इसको प्यारा सा गिफ्ट कर सकते हो, बीच में कैंडीज या चॉकलेट डाल के, तो अच्छा सा फील आता है जब अपने हाथ से हम किसी को कोई भी चीज़ बना के गिफ्ट करते हैं, ठीक है। तो बना के आप सेल भी कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।